टायर के निशान देख रहे होंगे, कितने लंबे टायर के निशान हैं और कितने दूर से ये टायर के निशान आए हैं। टायर के निशान को देखकर और जो गाड़ी की स्थिति है उसको देखकर ये साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि गाड़ी लगभग 100 के ऊपर की स्पीड की रही होगी। और अंदर जो गियर, ये पार्ट जो आपका गियर का पार्ट है वो भी टूट चुका है। इतनी ज़ोरदार ये हादसा हुआ है। पूरे कांच जो है सामने से वो पूरी तरीके से बाहर आ चुके हैं। और दूसरी ओर यानी ड्राइविंग तरफ जो हमने आपको दिखाया कि गाड़ी का टायर, सामने वाला जो टायर है वो भी टूट चुका है पूरी तरह। गाड़ी आने के बाद यहाँ सीधा पेड़ की छाल में टकराती है। पेड़ में टकराने के बाद वो गाड़ी और लेफ्ट काटा जाता है, जिससे पूरी पेड़ की छाल जो है वो पूरी तरीके से उतर चुकी है। थोड़ा सा भी हिस्सा इसमें नहीं बचा है पूरी। और जानकारी के मुताबिक शंकराचार्य अस्पताल में जो है दीपिका की बुआ है उनका इलाज चल रहा था, जो पूनम कौर है उनका इलाज चल रहा था, उनकी भी मृत्यु हो गई है। मगर इस, इस घटना में जो है तीन शख्स की मृत्यु हो चुकी है। तस्वीर में जिस कार को आप देख रहे हैं मारुति सुजुकी की स्विफ्ट डिज़ायर कार है। 2014 का ये मॉडल है, जिसका गाड़ी number C G zero seven A T two six two zero है। इस कार की कहानी हमने आपको कल बताई थी किस प्रकार से sector one S B I bank के ठीक सामने और अपोजिट साइड देखें तो फील परमार्थम का जो घर है जहां पर वृद्धों को रखा जाता है, वहां उसके ठीक सामने एक कार का एक्सीडेंट हो जाता है। उसकी कहानी बताई थी हमने कि किस प्रकार से कार आकर यहाँ पर पेड़ में ठुकती है, किस प्रकार से एक पेड़ को रगड़ते हुए दूसरे पेड़ में आकर टक्कर मारती है और इतनी ज़ोरदार टक्कर कि कार के पूरी तरीके से परखच्चे उड़ जाते हैं। आप देख सकते हैं इसके पीछे का जो हिस्सा है वो पूरी तरीके से निकल कर बाहर आ चुका है। एक तरफ का जो दाहिने साइड का जो ड्राइवरिंग हिस्सा होता है जहाँ ड्राइवर बैठता है, उधर के हिस्से को आप देख सकते हैं किस प्रकार से कितनी बुरी तरीके से सामने बाहर वाली पेड़ पे उस गाड़ी ने टक्कर मारी थी और टक्कर मारने के बाद सीधा आके यहाँ पर ठोकर मारी थी। जब शुरुआती समय में खबर मिल रही थी तो किसी एक शख्स की मृत्यु की बात आ रही थी, मगर धीरे धीरे करके पता चला कि उपचार के दौरान, क्योंकि इसमें चार लोग बैठे हुए थे, जिसमें से एक लोकेंद्र यूके था और दीपिका कौर, और उसके साथ दीपिका कौर का भाई परम कौर, उसके साथ एक और उनकी बुआ भी मौजूद थी। और कल की खबर के हिसाब से जो लोकेंद्र है, लोकेंद्र यूके और दीपिका कौर की मृत्यु हो चुकी थी। हमने आपको खबरों में दिखाया भी था कि दो जन की मृत्यु हो गई है। और अभी अभी अपडेट मिला है कि उपचार के दौरान, क्योंकि सेक्टर 9 अस्पताल से रेफर कर दिया गया था और जानकारी के मुताबिक शंकराचार्य अस्पताल में जो है दीपिका की बुआ है उनका इलाज चल रहा था, जो पूनम कौर है उनका इलाज चल रहा था, उनकी भी मृत्यु हो गई है। मगर इस, इस घटना में जो है तीन शख्स की मृत्यु हो चुकी है। क्या कुछ पूरी घटना है, किस प्रकार से ये एक्सीडेंट हुआ होगा और जो कहानी, जो थ्योरी निकल कर सामने आ रही है उस पर हम आपको तफ्तीश से रिपोर्ट दिखाएंगे किस प्रकार से सारी घटनाएं हुई है। शुरुआत से शुरुआत करते हैं जहां से गाड़ी आई थी, क्योंकि सड़क में जो है वो चक्के के निशान भी है। और कल दो कहानी, दो थ्योरी निकलकर सामने आ रही थी। कुछ लोग ये कह रहे थे कि गाड़ी चलाते वक्त वहाँ पर एक कुत्ता सामने आ गया जिसको बचाने के चक्कर में ये हादसा हुआ। मगर एक दूसरी थ्योरी भी है जो निकलकर सामने आ रही थी जो ये बता रही थी कि गाड़ी चलाते वक्त गाने को चेंज करना, वॉल्यूम अप डाउन करना या सिस्टम से कोई छेड़खानी करने के दौरान ये हादसा हुआ है। आपको दिखा दूं कि जो सड़क में आप टायर के निशान देख रहे होंगे, कितने लंबे टायर के निशान और कितने दूर से ये टायर के निशान आए हैं। टायर के निशान को देखकर और जो गाड़ी की स्थिति है उसको देखकर ये साफ अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि गाड़ी लगभग 100 के ऊपर की स्पीड की रही होगी, इसलिए इतना बड़ा ये हादसा हुआ है। अब जहाँ से ये टायर के निशान आए हैं, मैं आपको वहाँ का हिस्सा दिखा दूँ। लगभग इस वक्त जहाँ मैं मौजूद हूँ, यहाँ से टायर के निशान जो है वो दिखाई दे रहे हैं और ये सीधा लगभग 50 मीटर की दूरी दिखाई दे रही है जहाँ पर यह हादसा हुआ। अब जो सिस्टम से छेड़छाड़ करने वाली बात थी, तो लोग ये बता रहे हैं कि कल रात को जब वो कैंप से, जैसे कि जानकारी मिली थी, किसी तेरहवीं के कार्यक्रम को अटेंड करके वापस आ रहे थे, वहाँ से वापस आने के दौरान गाड़ी 100 से 120 की स्पीड में रही होगी। गाड़ी की स्पीड के बाद जो ड्राइवर है यानी लोकेंद्र, वो गाड़ी के सिस्टम से, जो साउंड सिस्टम रहता है, जो म्यूज़िक सिस्टम रहता है, उसमें कुछ कर रहा था। तभी अचानक उसकी गाड़ी जो है वो डिवाइडर की ओर, जैसे कि ये गाड़ी चल रही है, डिवाइडर की ओर जाने लगी और अचानक जब उसे होश आया कि गाड़ी अनकंट्रोल हो रही है, तो अपने आप को बचाने के लिए गाड़ी को पूरी तरीके से लेफ्ट की ओर काटा। जैसा कि अमूमन होता है कि झटके में इंसान जो है अपने आप को बचाने के लिए गाड़ी के स्टीयरिंग को घुमाता है, वैसा ही परम ने भी किया होगा। इस बात की भी पुष्टि नहीं हुई है, मगर जो थ्योरी निकल कर सामने आ रही है वो हम आपको बता रहे हैं। उसके बाद ये जो चक्के के निशान आपको दिखाई दे रहे हैं, यहाँ से गाड़ी एकदम स्पीड में टर्न लेते हुए, मुड़ते हुए लेफ्ट साइड, यानी कि जो बाईं ओर है जहाँ जंगल झाड़ी है, वहाँ मुड़ते हुए गाड़ी काफ़ी स्पीड में आई और आने के बाद आपको सामने पेड़ दिखाई दे रहा होगा, जिस पेड़ की छाल पूरी तरीके से निकल चुकी है। कल के इस हादसे में पेड़ की छाल निकली है और सड़क पे जो निशान है ये आपको साफ रूट बता रहे हैं कि किस प्रकार से, कितनी स्पीड से गाड़ी आई होगी। गाड़ी आने के बाद यहाँ सीधा पेड़ की छाल में टकराती है। पेड़ में टकराने के बाद वो गाड़ी और लेफ्ट काटा जाता है, जिससे पूरी पेड़ की छाल जो है वो पूरी तरीके से उतर चुकी है। थोड़ा सा भी हिस्सा इसमें नहीं बचा है। पूरी गाड़ी यहाँ से चिपकते हुए इस साइड आई है और जो पेड़ आपको दिखाई दे रहा है सीधा आके उसमें टकराई है। मतलब 50 मीटर से लंबा रास्ता था जहां ब्रेक मार के गाड़ी को कंट्रोल किया जा सकता था, मगर गाड़ी की स्पीड इतनी ज़्यादा थी कि कंट्रोल होना काफ़ी मुश्किल था। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं कि अंदर अभी भी तमाम चीज़ें मौजूद है, कुछ दवाइयाँ मौजूद है, माचिस के डिब्बे, और जो इस गाड़ी के अंदर बैठे थे उनके जूते चप्पल भी यहाँ पर मौजूद हैं। तमाम चीज़ें गाड़ी में मौजूद है और अंदर जो गियर, ये पार्ट जो आपका गियर का पार्ट है वो भी टूट चुका है। इतनी ज़ोरदार ये हादसा हुआ है। पूरे कांच जो है सामने से वो पूरी तरीके से बाहर आ चुके हैं। और दूसरी ओर यानी ड्राइविंग तरफ जो हमने आपको दिखाया कि गाड़ी का टायर, सामने वाला जो टायर है वो भी टूट चुका है, पूरी तरीके से गाड़ी ध्वस्त हो चुकी है पूरी तरीके से, क्योंकि यहाँ पर कुछ खून के छींटे भी नज़र आ रहे हैं। जब लोगों ने यहाँ पर आवाज़ सुनी कि गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है, एसबीआई बैंक के पास कुछ लोग मौजूद थे, वो दौड़ते हुए आते हैं, तुरंत पीसीआर को फ़ोन की जाती है तो पुलिस की टीम, पुलिस का अमला आता है और आसपास के लोग और पुलिस के द्वारा मिलकर जो चारों लोग हैं, क्योंकि गाड़ी आपको अभी भी दिखा दूँ, आप यहाँ से देख पा रहे होंगे गाड़ी अभी भी लॉक है, गाड़ी का लॉक नहीं खुल पाया है एक्सीडेंट होने के बाद। तो लोगों को दरवाज़ा तोड़कर, कांच तोड़कर यहाँ से निकाला गया। चार शख्स मौजूद थे, जिसमें से एक की ऑन स्पॉट डेथ हो गई थी। बाकी लोगों को गाड़ी में भरकर पुलिस ने अपनी गाड़ी में भरकर सेक्टर 9 हॉस्पिटल ले गया था, जहाँ पर उपचार के दौरान दीपिका कौर की मृत्यु हो गई और उनकी बुआ जो है पूनम कौर, उन्हें शंकराचार्य हॉस्पिटल रेफर किया गया था। इसके बाद जो एक भाई, दीपिका का जो भाई मौजूद था परम कौर, परम, परम जो था, परम को ज़्यादा चोटें नहीं आई थी, उसके लेफ्ट पैर में जो है वो चोटें आई थी, उसका उपचार चला। उपचार के दौरान आज सुबह खबर मिली कि पूनम कौर की भी मृत्यु हो गई है। मतलब इस हादसे में तीन लोगों की मृत्यु हो चुकी है और परम जो है वो अभी पूरी तरीके से स्वस्थ है, उसे चोट आई है, उसका उपचार होना है। गाड़ी के पूरे पार्ट्स, चाहे वो सामने का हिस्सा हो चाहे वो पीछे का हिस्सा हो, पूरा परखच्चा उड़ चुका है, पूरा यहाँ पर ध्वस्त हो चुका है। लोग अब भी आ रहे हैं इस गाड़ी को देखने के लिए किस प्रकार से, कितना दर्दनाक तरीके से यह हादसा हुआ है। सेंट्रल एवेन्यू में ये पहला हादसा नहीं है, इससे एक रात पहले रात को 11 बजे के आसपास हमने दिखाया था सेक्टर 4 चौक में जो है वो एक गाड़ी ठुकी थी, चौक के ऊपर चले गई थी, मगर, मगर होंडा सिटी गाड़ी होने की वजह से, उसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी होने की वजह से गाड़ी जो है एयरबैग खुला। एयरबैग खुलने के बाद जो शख्स है वो पूरी तरीके से स्वस्थ था। ये गाड़ी का पुराना मॉडल है, इसमें एयरबैग नहीं होता है। अगर एयरबैग होता तो थोड़ी सी, अ, जो उम्मीद है वो बढ़ जाती है, लगभग 5% उम्मीद जो है वो बढ़ जाती है लोगों के सेफ होने की, लोगों के बचने की। मगर इस गाड़ी में एयरबैग ना होने की वजह से, गाड़ी हाई स्पीड में होने की वजह से ये सारा हादसा हुआ, जिसमें 3 लोगों की मृत्यु हो गई है। बाकी इस मामले में क्या अपडेट रहेगा हम आपको पल पल का अपडेट देते रहेंगे। भिलाई TIMES के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।